रोतास जिले में अपराधियों ने बड़ी घटना को अंजाम दिया है जिले के करगहर वें पैक सध्यक्ष विजंदर यादव की गोली मार कर हत्या कर दी गई विजंदर यादव करगहर के प्रमुख भी रह चुके थे और फिलहाल पैक सध्यक्ष भी रहे हैं वो पिछले कई दशकों से लालों के साथ यादव और आरजेडी से जुड़े हुए थे साथी ते जस्वी यादव के करीबी माने जाते थे रविवार की सुबह जब वो कुछ मजदूरों के साथ अपने धान के खेत में सुहनी कराने के लिए पहुँचे तो उसी वक्त बाइक सवार दो अपराधियों ने उन्हें गोली वार दी इसके बाद विज़न रियादव की मौके पर ही मौत हो गई जब खेत में काम कर रहे मजदूरों ने गोलीयों के आवाज सुनी तो दोल कर सलक पर पहुँचे तब तक बाइक सवार अपराधी हतियार लहराते हुए फरार हो गए थे थोड़ी देर के बाद करगहर थाने की पुलिस घटनास तल पर पहुँचे और चानवीन शुरू की इस दोरान पुलिस को ग्रामिनों का आकुरूश भी जिलना पड़ा आकरोशित ग्रामिनों ने पुलिस के साथ धक्का मुक्की और पिटाई की सिपाही चंदन कुमार सही दो पुलिस कर्मियों को चोटे भी आई इधर एक राहगीर की भी जम कर पिटाई हुई है घायल पुलिस कर्मी और अनिको इलाज के लिए करगहर के पिएससी में भरती कराया गया सासाराम सदर के डियेस्पी संतोष कुमार राय भी दलबल के साथ मौके पर पहुँचे और लोगों को समझाने की कोशिस की घाटना के पीछे पुरानी रंजिस की वज़ा बताई जा रही है आपको बता दें कि दो साल पहले भी विजंदर यादव पुर अपराधियों ने फाइरिंग की थी मुझपरपुर में युवक की गोली मार कर हत्या कर दी गई घाटना के पीछे प्रेम प्रसंग का मामला बताया जा रहा है जानकारी के मताबिक घाटना सिवाई पट्टी थाने की है जहां पर रंगही पुल के पास बाइक सवार अपराधियों ने 18 साल के बिट्टू कुमार नाम के युवक की युवक को गोली मार दी जिससे वो गंभी रूप से घायल हो गया और बाद में अस्पताल में उसने दम तो दिया बताया जा रहा है कि बिट्टू काटी थाना इलाके से घर लोट रहा था उसके साथ उसका दोस्त अनिल भी था इस वरान तीन अपराधियों ने उसे घेरा फिर अपराधियों और बिट्टू के बीच वाद विवाद हुआ और एक अपराधी ने उसे गोली मार दी जबकि अरिल वहां से किसी तरीके से जान बचा कर भागा और परिवार वालों को जानकारी दी परिजनों का कहना है कि बिट्टू अपनी प्रेमी का से मिलने गया था और इसी वज़से उसकी हत्या की गई फिलहाल पुलिस जाज कर रही है पीटा में लेगा तो यह को बोली लगा हुआ था जांग में इसके साथ बुलिटिन में फिलहाल इतना ही देखते रही है